गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम Rhynia को स्टडी करेंगे। Rhynia एक फोसिल प्लांट है। इसका क्लासिफिकेशन इस प्रकार है। Division Psilophyta, class Psilophytopsida, order Psilophytales, family Rhyniaceae, genus Rhynia. जैसा कि हमने क्लासिफिकेशन में पढ़ा था कि साइलोफाइटा में जो प्रिमिटिव वैस्कुलर प्लांट्स हैं जिनमें रूट्स एब्सेंट होती है उनको इंक्लूड किया जाता है। Rhynia की दो स्पीसीज को रिपोर्ट किया गया है, Rhynia मेजर और Rhynia गुइनवाघिनी। Rhynia को किडस्टैन एंड लैंग दो साइंटिस्ट ने स्कॉटलैंड की राइनी जगह से रिपोर्ट किया था, इसलिए इसका नाम Rhynia रखा गया है। Rhynia guinwagenii small herbaceous plant था जो 18 सेंटीमीटर लॉन्ग और इसके स्टेम का डायमीटर 2 मिलीमीटर था। Rhynia के प्लांट में दो पार्ट्स पाए जाते थे। एक पार्ट जो सोइल के अंदर पाया जाता था उसे राइजोम कहते हैं और इस राइजोम से ऊपर की तरफ एरियल शूट या वायवीय अक्ष निकलते थे। जो राइजोम है उस पर रूट्स नहीं पाई जाती है, इस पर गुच्छों में या टफ्ट्स में राइजोइड्स पाए जाते हैं। ये राइजोइड्स दो फंक्शन करते हैं, एक तो राइजोम को सोइल में फिक्स करते हैं, इसके अलावा वाटर और मिनरल के एब्जॉर्प्शन का कार्य भी करते हैं। राइजोम तथा एरियल शूट की स्ट्रक्चर में कोई विशेष डिफरेंस नहीं पाया जाता था। जो एरियल शूट था वह डाइकोटोमसली ब्रांच्ड था, यानी द्विशाखी विभाजित था, और इन ब्रांचेज के जो शीर्ष थे वो आगे भी डाइकोटोमसली ब्रांच्ड थे।
प्लांट्स पर लीव्स एब्सेंट थी और Rhynia गुइनवागिनी में जो एरियल शूट था उसके ऊपर कुछ हेमी हेमी सर्कुलर आउटग्रोथ्स पाई जाती थी। जो ब्रांचेज के टिप्स थे वो तो या तो एंड्स में ख़त्म हो जाते थे या उन टिप्स पर क्लब शेप्ड यानी मुग्धाकार स्पोरेंजियम प्रेजेंट थी। इन स्पोरेंजियम में स्पोर्स पाए जाते थे और ये स्पोर्स होमोस्पोरस प्रकार के थे। स्पोरेंजिया का डेवलपमेंट यूस्पोरेंजिएट प्रकार का था। जब स्पोरेंजिया का डेवलपमेंट एक से अधिक सेल्स से होता है तो उसे हम यूस्पोरेंजिएट डेवलपमेंट कहते हैं। जो Rhynia मेजर था वह Rhynia गुइनवागिनी से साइज में लार्जर था और उसमें हेमिस्फेरिकल उसकी सरफेस पर, एरियल शूट की सरफेस पर हेमिस्फेरिकल आउटग्रोथ्स नहीं पाई जाती थी। Rhynia गुइनवागिनी में एरियल शूट पर एडवेंटाइटियस ब्रांचेज भी प्रेजेंट थी, जबकि Rhynia मेजर में ये एडवेंटाइटियस ब्रांचेज या अपस्थानिक शाखाएँ नहीं पाई जाती थी। इसकी एरियल शूट की इंटरनल स्ट्रक्चर में स्पष्ट निम्न पार्ट्स पाए जाते हैं। सबसे बाहर की तरफ एपिडर्मिस है जिसके ऊपर क्यूटिकल प्रेजेंट थी। कॉर्टेक्स दो पार्ट्स में डिवाइडेड था, आउटर कॉर्टेक्स और इनर कॉर्टेक्स, और सेंटर में इसमें प्रोटोस्टील पाई जाती थी। जैसा कि हमने स्टील वाले टॉपिक में स्टडी किया था कि वह स्टील जिसके सेंटर में सॉलिड जाइलम पाया जाता है उसे चारों तरफ से फ्लोएम घेरे रहता है और जिसमें पिथ नहीं पाई जाती उसे हम प्रोटोस्टील कहते हैं। तो एक टिपिकल जो प्रोटोस्टील थी वो Rhynia में प्रेजेंट थी। जो Rhynia टॉपिक है इस पर स्टूडेंट्स छोटे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जैसे Rhynia का क्लासिफिकेशन दीजिए, Rhynia की जातियों के नाम बताइए, Rhynia को Rhynia क्यों कहते हैं, और Rhynia पर 20 से 30 शब्दों में एक शॉर्ट नोट लिखें या टिप्पणी लिखें। इसलिए आप इस टॉपिक को इसी तरह से तैयार करें।